Hello everyone, CBSE board का ये चैप्टर biotechnology principle and processes और दूसरा है इसके एप्लीकेशन। तो इन दोनों चैप्टर का जो वेटेज है वो ट्वेल्व मार्क्स है। तो अगर आप ये दोनों चैप्टर प्रिपेयर कर लेते हैं तो ट्वेल्व मार्क्स आपके कहीं नहीं गए और ये छोटा सा चैप्टर है। तो चलिए इन दोनों चैप्टर को सिस्टमेटिकली कंप्लीट करते हैं। जैसा कि पहला चैप्टर है biotechnology principle and processes, तो इस चैप्टर में सबसे पहले ये बताया गया है कि biotechnology क्या है, उसके principal और टूल्स। अगर इस चैप्टर की मैं बात करूं, देखिए पहले चैप्टर को आप स्टडी करने से पहले समझ लीजिए कि चैप्टर किस तरीके से कंप्लीट करना है, क्योंकि एनसीईआरटी में चीज़ें इधर उधर दी गई हैं तो वो बहुत टिपिकल कॉम्प्लिकेटेड हो जाती हैं। तो पहले ये समझते हैं कि कैसे इस चैप्टर को कंप्लीट करते हैं। तो इस चैप्टर को तीन पार्ट में हम लोग कंप्लीट करेंगे। मतलब पहला अगर आप देखेंगे तो सबसे पहले हम लोग इसके principal के बारे में बात करें कि biotechnology का principal क्या है। जैसा कि आप स्क्रीन में देख रहे हैं, ये हो गया फर्स्ट पार्ट। Then after हम लोग बात करेंगे टूल्स की, कि कौन-कौन से टूल्स biotechnology में यूज़ होते हैं, और फिर इसका कंप्लीट प्रोसेस। ठीक है, तो ये तीन पार्ट में चैप्टर हो जाएगा। तो तीन पार्ट में इस चैप्टर को हम लोग कंप्लीट करेंगे। ओके, मैं आपको कंप्लीट कराऊंगा। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। पहले मैं आपको biotechnology की बेसिक चीज़ें बता रहा हूँ कि biotechnology है क्या। Then after आप इस चैप्टर को स्टार्ट जब मैं करूँगा तो आपको समझ में आएगा। देखिए होता क्या था, जैसे ट्रेडिशनली यानी पुराने ज़माने में होता क्या था कि जैसे पिकल का फॉर्मेशन कर रहे हो अचार का, ठीक है, या दूध कर्ड बनना है तो कर्ड दही कैसे बनता था। आप छोटा सा स्मॉल सा सैंपल जिसे इनाकुलम बोलते हैं वो शॉप से लाते थे और दूध को गर्म करके डाल देते थे और पूरा दूध दही में चेंज हो जाता था। यानी कि कोई ना कोई चीज़ बेटा ऐसी ज़रूर थी उस इनाकुलम में जो आप शॉप से लाए थे जिसने पूरा का पूरा दूध चेंज कर दिया। ठीक है, तो क्या था उसमें एक सेल थी बैक्टीरिया की, लैक्टोबैसिलस, जिसने नॉर्मल दूध में क्या किया, एसिड रिलीज किया, और जब एसिड रिलीज किया तो उस एसिड से नॉर्मल दूध भी कर्ड में चेंज हो गया। यानी कि उस बैक्टीरिया ने कोई ना कोई चीज़ रिलीज की। तो अब थोड़ा सा मॉलिक्यूलर लेवल पर आ जाते हैं, क्योंकि आपने इसके पहले चैप्टर पढ़ा था। देखिए जो भी ये चीज़ें बन रही हैं, एंजाइम, प्रोटीन, ये सब क्या है, आखिर ये सब डीएनए के थ्रू तो बनते हैं, यानी कैरेक्टर हैं। तो डीएनए जो हमारा होता है, जैसे मान लीजिए ये न्यूक्लियस है, न्यूक्लियस के अंदर डीएनए है, और डीएनए में स्मॉल सेगमेंट को हम लोग जीन्स बोलते हैं। समझ में आई बात? तो जो ये जीन्स है, ये जीन्स ही इनडायरेक्टली डिफरेंट प्रोडक्ट बनाते हैं। ठीक है, डिफरेंट प्रोडक्ट बनाते हैं। तो अब वो जैसे लैक्टोबैसिलस बैक्टीरिया ने अगर कोई एसिड प्रोड्यूस किया था, लैक्टिक एसिड, तो वो लैक्टिक एसिड को प्रोड्यूस करने वाला कोई ना कोई जीन्स ही तो होगा।
और उस जीन्स ने क्या बनाया? लैक्टिक एसिड बना दिया। क्या बनाया? लैक्टिक एसिड। तो पहले ये चीज़ नहीं थी। अब मॉडर्न बायोलॉजी biotechnology में क्या करते हैं, इसको ध्यान से समझिए। ये तो हो गया ट्रेडिशनल की पूरी पूरी सेल उन्होंने डाल दी और वो पूरा पूरा प्रोडक्ट बन गया, कमर्शियल ज़्यादा यूज़ किया जाता है। लेकिन अब न्यू biotechnology का अगर हम लोग यूज़ करें तो हम लोग सिंपल सा क्या करेंगे कि ये मान लीजिए कोई सेल है, ये सेल के अंदर डीएनए है और ये मान लीजिए वो जीन्स है, ये इतना सेगमेंट, हम लोग क्या करेंगे, इस जीन्स को ही पहले आइसोलेट कर लेंगे। क्या करेंगे? आइसोलेट कर लेंगे। और आइसोलेट करने के बाद में इस जीन्स को जो ये हमने बाहर निकाला है, इसको डिजायर्ड जीन्स, डिजायर्ड क्रोमोसोम कुछ भी कहा जा सकता है, फॉरेन जीन्स, इसको हम एक दूसरी सेल में जिसको होस्ट सेल बोलते हैं उसके अंदर, ठीक है, एक वेक्टर के थ्रू, ये वेक्टर इसके में मिला के वेक्टर के थ्रू इसके अंदर इंसर्ट कर देंगे इस होस्ट सेल में। ये मान लीजिए है और ये फॉरेन जीन्स है जो वेक्टर लेके आया, ये पूरा वेक्टर है। अब जब ये वेक्टर रेप्लिकेट करेगा तो ये जीन्स अपना प्रोडक्ट भी बनाएगा। मैं अभी इसको डिटेल में बताऊंगा, लेकिन आप ये समझ लीजिए कि मॉडर्न तरीके में हम लोग किसी भी जो हम लोगों को डिजायर्ड जीन है, जो जिसका जीन का हमें प्रोडक्ट बनाना, उसको निकाल लिया, दूसरी सेल में इंसर्ट कर दिया और वो प्रोडक्ट बनाने लगेगा और उसी का कमर्शियल यूज करने लगे। इनडायरेक्टली आप ये समझ जाइए कि किसी भी जो भी हमें प्रोडक्ट चाहिए उससे रिलेटेड हमने डिजायर्ड जीन्स को आइसोलेट किया और बैक्टीरियल सेल में उस जीन्स को ट्रांसफर करके लार्ज स्केल में प्रोडक्ट बना लिया, दैट इज द biotechnology. यही लेटेस्ट चल रहा है। तो अब आप समझिए इतना ज़्यादा ये एडवांस मेथडोलॉजी है कि अगर biotechnology ना होती तो आज ये जितने भी जेनेटिक डिसऑर्डर देख रहे हैं या हाइब्रिड वैरायटीज़ आप क्रॉप की देख रहे हैं या जो डिसीज़ आपकी ठीक हो रही हैं, ये सारी चीज़ें biotechnology की देन है। That is a very important and advance technique. तो I think आप चीज़ें समझ गए होंगे। तो अब पॉइंट टू पॉइंट मैं आपको biotechnology, आप देखिए biotechnology को बस तीन ही चीज़ें में समझिएगा। डिजायर्ड जीन्स को निकाला, वेक्टर में मिलाया और होस्ट सेल में ट्रांसफर कर लिया और उसके द्वारा बड़े पैमाने पर प्रोडक्ट को बना लिया। ये तीन स्टेप है मेनली। अब ये इनको डिटेल में हम लोग बात करेंगे कि कैसे डीएनए को निकाला जाता है, कैसे वेक्टर में मिक्स किया जाता है और कैसे उसको ट्रांसफर किया जाता है। ये सारी चीज़ें दी गई चैप्टर में। तो ये चैप्टर का इंट्रोडक्शन था जो मैंने आपको बता दिया, ठीक है। अब आप जैसा कि स्क्रीन पर देख रहे होंगे, स्क्रीन पर आपको जो पहली स्लाइड दिखाई पड़ रही है बेसिक कॉन्सेप्ट है।
और मैं ये भी बताते चलूँगा कि कौन-कौन से क्वेश्चन पूछे जाते हैं बोर्ड में, और बाद में मैं आपको क्वेश्चन की प्रैक्टिस भी कराऊँगा। तो चैप्टर के साथ में प्रैक्टिस मेरे जो अपकमिंग वीडियो होंगे फोल्डर में आपको मिलेंगे मेरे ऐप पर। चैप्टर का नेम से फोल्डर होगा, आप फोल्डर पर क्लिक करिएगा और उस पर पार्ट वाइज वीडियो होंगे, part one, part two, part three नाम भी पड़े होंगे। और उसके बाद में उसी फोल्डर में ही नीचे लिखा होगा question series part one, part two, part three. तो इस तरीके से आप आसानी से देख सकते हैं। चलिए स्टार्ट करते हैं। तो पहला है biotechnology deals with micro organism, ठीक है, प्लांट या animal and their enzymes to produces product and processes useful to human being. देखिए मैंने अभी बताया जैसे biotechnology में क्या किया जाता है, कोई भी माइक्रो ऑर्गेनिज्म जैसे बैक्टीरिया हो गया, कोई प्लांट हो गया या एनिमल, ये इनमें से कोई भी एक सेल होती है, उस माइक्रो ऑर्गेनिज्म का जो भी डीएनए है उसमें जो भी जीन्स है जिसको हम, जिसका हमें प्रोडक्ट बनाना है, ठीक है, लिखा भी their enzyme to produce product, जो प्रोड्यूस प्रोडक्ट को वो एंजाइम प्रोडक्ट बना रहा उसको निकालना और उसको लार्ज स्केल पर प्रोडक्ट में चेंज करना जो कि ह्यूमन काइंड के लिए यूजफुल हो, ठीक है। तो इस टेक्निक को, ये नॉर्मल डेफिनेशन हो गई biotechnology की। सबसे पहले जो टर्म दिया था biotechnology का वो कार्ल इरकी ने दिया था 1919 में, ठीक है, ये भी इंपॉर्टेंट है, ये वन मार्क्स में बोर्ड में पूछा गया है। इसके बाद में जो यूरोपियन फेडरेशन ऑफ biotechnology है, ई एफ बी, ठीक है, उसने क्या biotechnology की डेफिनेशन दी है? Biotechnology is the integration of natural science, organism, cell parts thereof and molecular analogues for product and services. बेटा यही चीज मैंने अभी आपको बताई है कि biotechnology में क्या इंटीग्रेशन, इंटीग्रेशन मतलब क्या, जैसे एक का डीएनए निकाला दूसरे में मिक्स करके ट्रांसफर कर दिया। नेचुरल साइंस है, ऑर्गेनिज्म लेते हैं या ऑर्गेनिज्म या उसकी सेल या उसका पार्ट, मतलब वही आपका जीन्स, और मॉलिक्यूलर एनालॉग्स का मतलब क्या हो गया, जो भी उसके डीएनए या जीन्स हमने निकाला दूसरे में मिक्स किया और उसके थ्रू क्या हो जाएगा, प्रोडक्ट बन जाएँगे। और उन प्रोडक्ट की फिर सर्विसेज, सर्विसेज का मतलब क्या यहाँ पर है कि प्रोडक्ट मैनकाइंड के लिए यूजफुल होंगे, ठीक है, मतलब प्रोडक्ट बनना, उसके बाद में उस प्रोडक्ट की क्वालिटी टेस्टिंग। तो ये पूरी जो डेफिनेशन आप देख रहे हो ये यूरोपियन फेडरेशन ऑफ biotechnology के, that is the valid definition. और अगर बोर्ड में आए तो आप यही लिखिएगा, अच्छे मार्क्स मिलेंगे। तो ये कुछ बेसिक चीज़ें मैंने यहाँ पर बता दी, that is the introduction. I think hopefully आप लोग समझ गए होंगे।
इसके बाद में देखिए मैं वीडियो बहुत बड़े-बड़े नहीं बना के डालूँगा जिससे आप लोग बोर होंगे, लेकिन जितनी चीज़ें मैं बताऊंगा बहुत ही क्लियर और ईजी लैंग्वेज में होंगी, आप ईजिली उनको समझिएगा, क्योंकि समझना, कॉन्सेप्ट समझना बहुत ज़रूरी है, ज़रूरी है। क्योंकि जो भी बोर्ड में आपका पैटर्न है ना, कॉम्पिटेंसी बेस्ड क्वेश्चन, तो वो बेटा तभी समझ सकते हैं जब आपको कॉन्सेप्ट क्लियर होगा। और कॉन्सेप्ट नहीं क्लियर होगा तो एग्जामिनर कहीं से भी क्वेश्चन कॉम्प्लिकेट करके रख देगा और आपको क्वेश्चन वो समझ में नहीं आएगा। चलिए अब इसके principal पर हम लोग फोकस करते हैं, जो भी principal है, ठीक है, क्या है। The two core technique that develop modern biotechnology. देखिए आखिर वो कौन दो टेक्निक थी जिन्होंने मॉडर्न biotechnology को बेटा डेवलप किया। तो पहली टेक्निक हो गई जेनेटिक इंजीनियरिंग, ओके, और दूसरी टेक्निक हो गई स्टेरिलाइजेशन मेथड, ठीक है। ये दोनों टेक्निक के बिना biotechnology नहीं पॉसिबल है। तो पहली टेक्निक समझते हैं जेनेटिक इंजीनियरिंग। आपको नाम ही से पता चल रहा होगा, जेनेटिक जेनेटिक का मतलब होता है यानी जेनेटिक मटेरियल से रिलेटेड। जेनेटिक मटेरियल आपका क्या हो सकता है, डीएनए या आरएनए। और इंजीनियरिंग में क्या करते हैं, इंजीनियर क्या करते हैं, कोई चीज़ कट करेंगे, कंस्ट्रक्ट करेंगे, बस, यानी आपके डीएनए में कटिंग चटिंग यानी एडिंग कटिंग कुछ भी करना। तो वही लिखा है, which is modified of chemical nature of DNA RNA and their introduction into another host organism to change the phenotype character of the organism या होस्ट। देखिए मैं पूरी लाइन आपको with the help of diagram समझाता हूँ। इस लाइन का मतलब ये क्या हुआ, जैसे मान लीजिए ये एक सेल है, ये सेल बेटा किसी की भी हो सकती है, प्लांट की, एनिमल या बैक्टीरिया, जिससे हमें डिजायर्ड करेक्टर लेना है। डिजायर्ड करेक्टर का मतलब आप ऐसे समझ सकते हैं, मैं एक एग्जांपल से समझा रहा हूँ। जैसे हम लोगों में जेनेटिक इंसुलिन, आजकल आप देख रहे हैं डायबिटीज़ सबसे ज़्यादा हो रही ना, तो डायबिटीज़ बनाने के लिए जो पैंक्रियाज में हमारी बीटा सेल है वहीं से इंसुलिन बनता है, तो उन बीटा सेल में ही कोई प्रॉब्लम आ जाती है जिससे इंसुलिन नहीं बनता है। तो मॉडर्न biotechnology का यूज़ करके हम लोग लैब में आर्टिफिशियली इंसुलिन बना सकते हैं, जो बिल्कुल एग्जैक्ट जो हमारी बॉडी में इंसुलिन बन रही उसी की जैसी होगी। तो इसको कैसे बनाया जाता है, देखिए ये पूरा इसी को जेनेटिक इंजीनियरिंग के थ्रू मैं आपको समझाता हूँ। जैसे मान लीजिए हमारी बॉडी की सेल है पैंक्रियाज की बीटा सेल, इसके अंदर क्रोमोसोम होंगे, और क्रोमोसोम किसके बने होते हैं, डीएनए। मैं थोड़ा डायग्राम में डीएनए बना रहा हूँ। तो मान लीजिए एक छोटा सा जीन्स है, यही इंसुलिन बना रहा है। तो हम लोगों ने क्या किया, सबसे पहले इस एक हेल्दी पर्सन की सेल ली पैंक्रियाज की। भाई आप कोई इन्फेक्टेड पर्सन होगा जिसको डायबिटीज़ होगी, उसके, उसकी सेल थोड़ी लोगे, वो तो इंसुलिन बना ही नहीं रही, तभी उसको डायबिटीज़ हुई। आपने हेल्दी पर्सन की सेल ले ली। अब उस हेल्दी पर्सन की सेल लेने के बाद में उसमें से ये जो जीन्स है, जो पर्टिकुलर इंसुलिन बना रहा है, इसको आपने आइसोलेट कर लिया, मान लीजिए ये निकल के आया, ठीक है। तो अब हमने क्या किया, ये जो लिखा ना मॉडिफाई केमिकल नेचर, हमने डीएनए निकाला, इस डीएनए को एक वेक्टर, वेक्टर क्या होता है, जो डीएनए को एक होस्ट सेल से दूसरे होस्ट सेल में ट्रांसफर करता है। इसके बारे में डिटेल में मैं अभी बाद में जब टूल्स वाला पढ़ेंगे तब बताऊंगा। तो अब समझ लीजिए ये वेक्टर है, इस वेक्टर के थ्रू हमने ये डीएनए निकाला और ये हमारी बैक्टीरियल सेल है, क्योंकि बैक्टीरिया सेल का हम लोग आजकल यूज़ करते हैं कमर्शियली, क्योंकि बहुत उसके रिप्रोडक्टिव टाइम भी कम होता है और आसानी से प्रोडक्ट बनाता है। हमने इस बैक्टीरिया में इंट्रोड्यूस करा दिया वेक्टर। अब बेटा ये गया और जब बैक्टीरिया का डीएनए रेप्लिकेट करेगा, डिवाइड होगा, तो ये भी रेप्लिकेशन करेगा, तो ये एक से दो, दो से चार ऐसे बनते जाएँगे और हमारा इंसुलिन लार्ज स्केल पर बनता जाएगा। तो वही लिखा है chemical nature of DNA RNA. हमने देखिए डीएनए का केमिकल नेचर बदला, कैसे बदला, निकाला और दूसरे हॉस्टल में डाल दिया और उसको दूसरे हॉस्ट में इंट्रोड्यूस करा दिया। देखिए ये डीएनए हमारा निकला था, इसी को तो इसके अंदर इंट्रोड्यूस कराया, दूसरे हॉस्ट में करा दिया, ये लाइन जो लिखी। And change the phenotypic character of host cell. अब हॉस्ट सेल यहाँ पर क्या है, ये बैक्टीरिया है। बैक्टीरिया पहले इंसुलिन नहीं बना रहा था, लेकिन जैसे ही हमने उसको अपना जीन्स इंसुलिन का जो बना रहा था वेक्टर के थ्रू इसके अंदर इंसर्ट कराया, तो अब ये सेल भी, यानी ये बैक्टीरिया सेल भी क्या बनाने लगी, इंसुलिन बनाने लगी। तो यही इसका फिनोटिपिक कैरेक्टर चेंज हो गया, मतलब पहले इंसुलिन नहीं बना रही थी, अब इंसुलिन बना रही है। तो I think आप लोग समझ गए होंगे जेनेटिक इंजीनियरिंग का मतलब, मैंने विद डायग्राम आपको बता दिया। देखिए अगर कोई चीज़ आपको समझ में ना आए तो दोबारा वीडियो को रिवर्स कर लेना। मैं बेटा ये नहीं करूंगा कि एक एक चीज़ बार बार बताऊं, उससे आपका टाइम किल होगा। मैंने एक चीज़ बता दी, आपको नहीं समझ में आ रहा, आप दोबारा रिमाइंड करके देख लीजिए, क्योंकि टाइम बहुत इंपॉर्टेंट है। मैं दूसरे यूट्यूबर्स की तरह नहीं पता चला दो दो घंटे का वीडियो बनाऊं और कंटेंट कितना कवर हुआ कुछ नहीं, तो ये नहीं होगा, ठीक है। अगला मेथड है स्टरलाइजेशन मेथड। अब स्टरलाइजेशन का जो जनरल मेथड होता है वो होता है कंटेमिनेशन फ्री। इसको आप ऐसे समझ लीजिए, जैसे हॉस्पिटल में आप देखते थे कि जो भी डॉक्टर ऑपरेटर्स यूज करते हैं कुछ भी ऑपरेशन के लिए, सीजर रीजन, उसको वो बेटा अगर एक पेशेंट से दूसरे में यूज करते तो उसको जैसे बॉयल पानी में डाल देते थे, ठीक है, या स्प्रिट लगा के यूज़ करके कर लेते। स्टरलाइजेशन का मतलब होता है माइक्रोबियल फील्ड, मतलब उस उस ऑपरेटर्स पर कोई भी माइक्रोब्स नहीं रह जाएंगे। इसके लिए आजकल इंस्ट्रूमेंट पे आते हैं, एक ऑटोक्लेव मशीन आती है, उसमें टेम्परेचर सेट कर दिया जाता है ऐसे, और इसी के अंदर सब ऑपरेटर्स रख दिए जाते हैं। तो क्या होता है, इसमें माइक्रोबियल फ्री हो जाता है। तो अगर हम कोई भी अपना एक्सपेरिमेंट biotechnology का कर रहे हैं और वो स्टरलाइज मेथड नहीं है उसमें, यानी बहुत हाइजीनिक कंडीशन नहीं रख रहे हैं, तो बेटा क्या हो जाएगा, कोई दूसरा भी उसमें कंटेमिनेशन हो सकता है, समझ गए। तो जो डिजायर्ड प्रोडक्ट है वो मिलेगा ही नहीं, कुछ और दूसरा बन जाएगा। तो वही लिखा है to maintain growth and manipulation of only the desired microbes. मतलब जैसे ई कोलाई हमने बैक्टीरिया लिया जीन्स इंसर्ट करने के लिए, ऐसा ना हो कि किसी दूसरे में इंसर्ट कर दें, ठीक है, या cell in large quantity for manufacturing of biotechnology product like antibiotics, vaccine और एंजाइम। और बताया जा रहा है कि biotechnology के थ्रू हम लोग एंटीबायोटिक या वैक्सीन एंजाइम बनाते हैं, तो इसके लिए बहुत केयर रखी जाती है। अब जैसे आप समझिए एक एंटीबायोटिक है, मान लीजिए कोई भी हम बना रहे हैं पेनिसिलिन, पेनिसिलिन एंटीबायोटिक आपको मालूम भी होगा किस फंगस से मिलती है, पेनिसिलियम नोटेटम, तो वही फंगस होना चाहिए, पता चला कोई दूसरा आ जाएगा तो थोड़ी पेनिसिलिन बनेगी। हम तो सोच रहे हैं कि ये फंगस जो है वो पेनिसिलिन है, इससे सॉरी पेनिसिलिन नोटेटम है, उससे हमसे एंटीबायोटिक पेनिसिलिन बनेगी। लेकिन जब फंगस कोई दूसरा आ गया तो how is it possible to, uh, form real product, तो वो प्रोडक्ट नहीं बनेगा, दूसरा प्रोडक्ट बन जाएगा। समझ में आ रहा है? इसलिए हाइजीन कंडीशन होनी चाहिए। तो आई थिंक आप ये दोनों स्टेप समझ गए होंगे, जेनेटिक इंजीनियरिंग और स्टरलाइजेशन। ठीक है, अब इसके बाद आ जाता है बेटा basic step in genetic engineering. अब कौन-कौन से बेसिक स्टेप हैं? सबसे पहले identification of DNA with desirable genes. देखिए हमको ये, जैसे अभी आपने मॉलिक्यूलर वाले चैप्टर में पढ़ा ना ह्यूमन जीनोम प्रोजेक्ट, उसमें हमने पढ़ा कि हर करेक्टर के लिए एक जीन्स रिस्पॉन्सिबल है। तो सबसे पहले ये पता करना चाहिए कि जो भी हमें प्रोडक्ट बनाना उससे रिलीवेंट जीन्स है, तो उसके लिए हमें डिजायरेबल जीन्स को सबसे पहले पता होना चाहिए कि कौन सा डिजायरेबल जीन्स है। ये नहीं जीन्स प्रोडक्ट मतलब जैसे हमें बनाना है इंसुलिन, तो इंसुलिन वाला ही तो जीन्स होना चाहिए। हाइट वाला अगर जीन्स ले लेंगे तो इंसुलिन थोड़ी बनेगा, तो हाइट प्रोड्यूस कर देगा। तो पहला तो स्टेप है ये होना चाहिए कि हमें डिजायरेबल जीन्स को सिलेक्ट करना होता है। दूसरा, introduction of the DNA into host to form recombinant DNA. हाँ, अब उस जो डीएनए को हमने अभी आपको मैंने डायग्राम से बताया, डीएनए को आइसोलेट किया, उसको होस्ट सेल के अंदर इंट्रोड्यूस कर देंगे, ठीक है, तो वो हो जाएगा रिकम्बिनेंट डीएनए। और maintenance of DNA into host and gene cloning. अब जो हमने वो वेक्टर में जीन्स मिला के होस्ट के अंदर इंसर्ट किया था वो मेंटेन रहे, मतलब वो रेप्लिकेट करे। ऐसा ना हो इंसर्ट तो कर दिया, रेप्लिकेशन कर ही नहीं रहा। जब रेप्लिकेशन नहीं होगा तो बेटा जीन्स की मल्टीपल कॉपी भी नहीं बनेगी, और मल्टीपल कॉपी भी नहीं बनेगी तो प्रोडक्ट हमारा बनेगा नहीं, ठीक है। और फिर क्या होगा फाइनली, जीन ट्रांसफर, मतलब जीन ट्रांसफर तो करके ही बना है। जीन ट्रांसफर का मतलब यह है कि ये फालतू का पॉइंट है, जब हमने यहीं पर होस्ट में जीन ट्रांसफर क्लोनिंग करा दी तो कोई मतलब नहीं। ये जीन्स ट्रांसफर का मतलब यहाँ पर यह है कि जैसे मान लीजिए एक सेल है, उसके अंदर हमने ये जीन्स ट्रांसफर कराया, तो ये जब सेल डिवाइड हो जाएगी तो इसके अंदर भी ये रेप्लिकेट होकर जीन्स जाएँ तभी तो होगा। तो ये यहाँ पर सेंस है, ठीक है। इसके बाद अब ये साइंटिस्ट दिए गए हैं biotechnology से रिलेटेड, ठीक है। ये जितने भी साइंटिस्ट दिए गए मैं आपको बता दे रहा हूँ बेटा, ये पूछे गए हैं कई बार, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट, आप टिक कर लीजिएगा। इन साइंटिस्ट को आप लर्न कर लीजिएगा, एमसीक्यू में या वन मार्क्स क्वेश्चन में आपको मिलेंगे। देखिए पहले जो साइंटिस्ट दिए हैं, ए, को Stanley Cohen and Herbert Boyer constructed the first recombinant DNA. इन्होंने सबसे पहला रिकम्बिनेंट डीएनए, रिकम्बिनेंट का मतलब क्या होता है, जैसे मान लीजिए ये दूसरे ऑर्गेनिज्म का डीएनए, ये डिजायर्ड डीएनए, जो दो ऑर्गेनिज्म के डीएनए मिला दो तो रिकम्बिनेंट डीएनए हो गया, ठीक है। इन्होंने सबसे पहला रिकम्बिनेंट डीएनए बनाया था। हर्बर्ट बॉयर ने क्या किया था, work on the restriction enzyme. इन्होंने सबसे पहले रिस्ट्रिक्शन एंजाइम पर वर्क किया, किससे, ई कोलाई बैक्टीरिया से, which cut DNA in particular fashion, जो डीएनए को एक पर्टिकुलर साइट से काटते, ये नहीं बेटा जहां मन में आए वहां से काट कर दे। प्रोड्यूस स्ट्राइकिंग, ठीक है, और कैसे स्ट्राइकिंग बनते हैं जिसको मैं बाद में बताऊंगा।
These restriction end were ligated, और इन रिस्ट्रिक्शन एंड को लाइगेट मतलब एक एंजाइम होता है लाइगेज, उनके थ्रू जोड़ा जाता है, ठीक है, with desired piece of DNA, जो दूसरा डीएनए है। मतलब आप ये समझिए, जैसे आप इस डायग्राम से समझ सकते हैं, मान लीजिए ये हाँ ये जीन्स है डिजायर्ड, ये क्लोनिंग वेक्टर है, तो रिस्ट्रिक्शन एंजाइम का यूज़ करके वो जहाँ से इसको काटेगा वहीं से उसी सेगमेंट से काटेगा, तो कट करने के बाद में ये जीन्स जाके इसी पर जाके ऐसे ऐड हो जाएगा, ठीक, ये मतलब होता है। अच्छा, अब इंपॉर्टेंट बात आती है रिस्ट्रिक्शन एंजाइम्स क्या। देखिए मैंने कहा था ना टूल्स में मैं डिटेल में बताऊंगा, आप इतना समझ लीजिए कि रिस्ट्रिक्शन एंजाइम के बिना biotechnology पॉसिबल नहीं है, क्योंकि रिस्ट्रिक्शन एंजाइम क्या करता है, डीएनए को पर्टिकुलर प्लेस से कट करता है, ठीक है, पर्टिकुलर प्लेस से कट करेगा, ठीक है, तो इसलिए that is very important. और ये रिस्ट्रिक्शन एंजाइम्स बैक्टीरियाज में पाए गए थे, ठीक है, और इसके बारे में बैक्टीरिया में क्यों पाए गए, क्योंकि एक एक्सपेरिमेंट हो रहा था, उसके थ्रू ये पता चला कि बैक्टीरिया में जब वायरस का जीनोम डाला गया डीएनए, तो उस बैक्टीरिया, वो बैक्टीरिया इन्फेक्ट नहीं हुई। तो साइंटिस्टों ने पता किया कि, अ, मतलब जो बैक्टीरिया उसमें डिफेंस मैकेनिज्म होती है, और तब ये आइसोलेट किया गया था, ठीक है। इसके बाद स्टेनले कोहेन ने क्या किया, स्टडीड प्लाज्मिड डीएनए, ठीक है, floating freely in the cytoplasm of bacterial cell. देखिए जैसे ये बैक्टीरिया सेल होती है तो बैक्टीरियल सेल में खुद का भी डीएनए होता है, ये जिसको न्यूक्लियाइड बोलते हैं, आपने पढ़ा हुआ ही होगा। लेकिन इसके अलावा इसमें एक्स्ट्रा क्रोमोसोमल एक जेनेटिक मटेरियल होता है जिसी को प्लाज्मिड बोलते हैं, ये प्लाज्मिड है बेटा। तो कोहेन ने ये पता किया कि ये जो बैक्टीरिया में एक्स्ट्रा क्रोमोसोमल जेनेटिक मटेरियल होता है जिसे प्लाज्मिड बोलते हैं, ये वेक्टर की तरह यूज किया जा सकता है। That is very great discovery, ठीक है, तो इन्होंने बताया। इसके बाद में they isolate antibiotic resistant genes from plasmid of bacteria. इसके बाद इन्होंने जो बैक्टीरिया था उसमें जो प्लाज्मिड था उसमें एंटीबायोटिक रेजिस्टेंस जीन्स था उसको भी इन्होंने, अ, आइसोलेट किया, ठीक है, और ई कोलाई में इनकारपोरेट किया, which could be replicate using the new host DNA polymerase enzyme and make multiple copy. और उसके बाद में इंसर्ट करके देखा कि उसकी मल्टीपल कॉपी बन जाती है। ये एंटीबायोटिक रेजिस्टेंस जीन्स मार्कर की तरह यूज होते हैं, अभी आगे बताऊंगा मार्कर जीन्स क्या है। बस आप डिस्कवरी समझिए यहाँ पर कि किन साइंटिस्टों ने क्या डिस्कवर किया। अब बेटा आ जा रहा है step carried out in constructing first recombinant DNA, कि फर्स्ट रिकम्बिनेंट डीएनए कैसा बना था, इसके कौन-कौन से सिस्टम थे, ठीक, तो उसको इन्हीं लोगों ने बनाया था। क्या किया था ध्यान से समझिएगा। जैसे a genes encoding antibiotic resistance in the native plasmid of Salmonella typhimurium was identified, ठीक है। देखिए सबसे पहले क्या था, बहुत केयरफुली समझिएगा, एक बैक्टीरिया था जिसका नाम था साल्मोनेला टाइफीमोरियम, ओके। मान लीजिए ये बैक्टीरिया है, मैं यहाँ पर बना दे रहा हूँ, केयरफुली समझिएगा। इस बैक्टीरिया में एक प्लाज्मिड था और प्लाज्मिड में एक जीन्स था, ये मैं बना दे रहा हूँ ब्लू कलर से समझिएगा, ये जो छोटा सा सेगमेंट था जिसको जीन्स बोलते हैं, ये बेटा एक करेक्टर शो करता था एंटीबायोटिक रेजिस्टेंस, मतलब इस पर कुछ एंटीबायोटिक का असर नहीं होता था। अगर आपके अंदर कोई पर्टिकुलर एंटीबायोटिक से रिलेटेड रेजिस्टेंस जीन्स है तो बेटा आपकी बॉडी पर उस एंटीबायोटिक का असर नहीं होगा, क्योंकि आपकी सेल के अंदर रेजिस्टेंस वाला जीन्स है। ओके, तो ये चीज़ बहुत बड़ी खोजी इन्होंने, डिस्कवरी की, ठीक है, समझ गए होंगे। फिर से समझिएगा, साल्मोनेला टाइफीमुरियम बैक्टीरिया था, ठीक है, उसके अंदर एक प्लाज्मिड था, प्लाज्मिड में बेटा एक जीन्स था जो एंटीबायोटिक के लिए रेजिस्टेंस था, तो ये बहुत बड़ी डिस्कवरी की इन्होंने। प्लाज्मिड क्या होता? Autonomously replicating circular extra chromosomal DNA, ये प्लाज्मिड की डिफिनीशन है, मैंने बताया ना, जैसे ये बैक्टीरिया सेल है और उस बैक्टीरिया सेल में आप जब देखोगे तो ये रेड कलर का एक्स्ट्रा क्रोमोसोमल जेनेटिक मटेरियल होता है, है डीएनए, लेकिन ये अपने आप रेप्लिकेट करता है। रेप्लिकेट का मतलब इसकी एक से दो, दो से चार ऐसे कॉपियां बनती रहती हैं जैसे जैसे बैक्टीरिया सेल डिवाइड करेगा। तो ये प्लाज्मिड था। ओके, आगे की तरफ कुछ पॉइंट, ठीक है, दो पॉइंट और बचे। इसके बाद अगला क्या है, the desired DNA was cut at specific location by restriction enzyme. देखिए मैंने बताया ना रिस्ट्रिक्शन एंजाइम क्यों इंपॉर्टेंट है। हमने कोई डीएनए में ये सेगमेंट देखा कि ये डिजायर्ड डीएनए है किसी भी कैरेक्टर के लिए, लेकिन इसको निकालना तो पड़ेगा और पर्टिकुलर प्लेस से कट भी करना पड़ेगा। तो पर्टिकुलर प्लेस से कट करने के लिए ही रिस्ट्रिक्शन एंजाइम का यूज होता है बेटा, अदरवाइज ये इतने स्पेसिफिक होते हैं कि अभी मैं बाद में बताऊंगा कि कैसे रीड करके पर्टिकुलर बेस पेयर से ही कट करते हैं, ठीक है, लोकेशन से, तो इसलिए इनका बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंस है। तो दूसरे स्टेप में क्या करेंगे, जो हमारा डिजायर्ड डीएनए या सेगमेंट ऑफ डीएनए या फॉरेन जीन्स कई नाम होते हैं, उसको कट किया जाता है। इसके बाद क्या है, the cut DNA was link to plasmid. अब जो ये जीन्स कट होके आया इसको इस प्लाज्मिड से क्या करेंगे, यहाँ पर लिंक कर देंगे, ठीक है, और फिर इसको ट्रांसफर कर देंगे किसी होस्ट सेल में। होस्ट सेल वो सेल होती है जिसके अंदर ये प्लाज्मिड जाएगा डिजायर्ड जीन्स को लेके और प्रोडक्ट बनाएगा। और आजकल होस्ट सेल के रूप में हम लोग बैक्टीरियल सेल का ज़्यादा यूज़ करते हैं क्योंकि उसका रिप्रोडक्टिव टाइम कम होता है, मतलब एक घंटे में पता चला साठ जनरेशन डिवाइड हो गया, ठीक है, तो उतनी जल्दी प्रोडक्ट बनाएगा। तो आज के लिए ये मेरा पहला वीडियो है, ठीक है, आज के लिए इतना ही। इसके बाद अगले वीडियो में हम लोग tools of recombinant DNA technology study करेंगे। Thank you.